Hello friends, welcome to my channel Cb'S Online Learning. Bharat सरकार, संचार मंत्रालय, डाक विभाग, कार्यालय मुख्य पोस्ट मास्टर जनरल यहाँ पर इसकी तरफ से भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। देख लेते हैं इसकी कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पर दे दी गई है। भारतीय डाक विभाग chhattisgarh सर्कल में staff car driver साधारण ग्रेड की भर्ती के लिए यह अधिसूचना जारी की गई है। इसमें raipur तीन, bilaspur दो, raigarh एक, saraguja इसमें भी एक staff car driver सहायक ग्रेड सामान्य केंद्रीय सेवा समूह सी गैर राजपत्रित गैर मंत्रालय की सीधी भर्ती के लिए भारतीय नागरिकों से प्रोफार्मा में आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। यानी कि यहाँ पर raipur, bilaspur, raigarh, saraguja में staff car driver के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। सीधी भर्ती के माध्यम से इसमें भर्ती ली जाएगी। देख लेते हैं इसकी कंप्लीट डिटेल्स। वेतन यहाँ पर दे दिया गया है। staff car driver के लिए यहाँ पर वेतन भाग ए में निर्दिष्ट वेतन मैट्रिक के अनुसार लेवल टू में उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ सी सी एस संशोधित वेतन नियम 2016 की अनुसूची और स्वीकार्य भत्ते यहाँ पर पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ वेतन बैंड वन प्लस ग्रेड वेतन उन्नीस सौ प्री के तहत यहाँ पर संशोधित पैमाना यहाँ पर इस प्रकार से इसमें वेतन दिया जाएगा। पदों का विवरण यहाँ पर देख लेते हैं। bilaspur के लिए यहाँ पर दो पोस्ट है, raigarh के लिए एक पोस्ट है, सर raipur के लिए यहाँ पर तीन पोस्ट है, saraguja के लिए एक पोस्ट। टोटल यहाँ पर सात पोस्ट निकाले गए हैं chhattisgarh से। पदों की संख्या यहाँ पर परिवर्तनीय है। आरक्षण का लाभ उठाने वाले उम्मीदवार अपना जाति प्रमाण पत्र उनको एप्लीकेशन के साथ में संलग्न करना होगा। प्रारूप यहाँ पर संलग्न है, उसी प्रारूप में जमा करना होगा। आयु सीमा यहाँ पर दे दी गई है 18 से 27 वर्ष के बीच इसमें आयु सीमा रखी गई है। ओबीसी के लिए तीन वर्ष की छूट दी जाएगी, एसटी एससी के लिए पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, सरकारी कर्मचारी को 40 वर्ष की छूट दी जाएगी और भूतपूर्व सैनिकों के लिए वास्तविक आयु में से की गई सैन्य सेवा को घटाने के बाद तीन वर्ष तक की छूट यहाँ पर दी जाएगी। आयु सीमा निर्धारित करने की महत्वपूर्ण तिथि, आवेदन पत्र प्राप्त करने की अंतिम तिथि 20 january 2024, यानी कि यहाँ पर इसमें अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 20 january 2024 रखी गई है। परिवीक्षा अवधि यहाँ पर दे दी गई है, दो वर्ष की परिवीक्षा अवधि पर रहेंगे। हल्के भारी मोटर वाहनों के लिए वैध ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पर होना चाहिए इसकी शैक्षणिक और अन्य योग्यताएं में, और मोटर तंत्र का ज्ञान यहाँ पर मांगा गया है। हल्के और भारी मोटर वाहनों में कम से कम तीन वर्ष तक का ड्राइविंग का अनुभव, किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्थान से दसवीं कक्षा यहाँ पर उत्तीर्ण है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
इसके लिए यहाँ पर दो चरणों में इसका टेस्ट भी लिया जाएगा, जिसका डिटेल्स यहाँ पर दे दिया गया है, जिसे आप यहाँ से देख लीजिएगा। आगे देखते हैं, परीक्षा का पैटर्न भी यहाँ पर बता दिया गया है। थ्योरी पेपर होगा जिसमें यहाँ पर जिसकी जानकारी दे दी गई है। सेकंड नंबर में यहाँ पर सेकंड चरण में प्रैक्टिकल पेपर होगा। थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों की यहाँ पर डिटेल्स दे दी गई है, जिसे आप पीडीएफ से देख लीजिएगा। परीक्षा का पाठ्यक्रम भी यहाँ पर दे दिया गया है। कंप्लीट सिलेबस आपको इसी पीडीएफ में मिल जाएगा, तो ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा। दोनों ही स्टेज का यहाँ पर सिलेबस दे दिया गया है। आगे देख लेते हैं, स्टेज वन में अर्हता प्राप्त करने वाले उम्मीदवार स्टेज टू में उपस्थित होने के लिए पात्र होंगे। अंतिम मेरिट सूची तैयार करने के लिए केवल ऐसे उम्मीदवारों पर विचार किया जाएगा जो कि स्टेज टू के लिए प्रत्येक पेपर में अर्हता प्राप्त करेंगे। मेरिट के आधार पर इसमें चयन किया जाना है। पात्र उम्मीदवारों को परीक्षा की तारीख और स्थान अलग से सूचित किए जाएंगे। अन्य आवेदक जो पात्र नहीं होंगे उनको इसके संबंध में कोई भी सूचना नहीं भेजी जाएगी। यानी कि इसके लिए जो भी पात्र अभ्यर्थी पाए जाएंगे उनको यहाँ पर परीक्षा के लिए टाइम टेबल यहाँ पर उनको भेजा जाएगा। यहाँ पर अभ्यर्थियों के लिए विशेष निर्देश दे दिया गया है। उम्मीदवार को आवेदन पत्र के सभी क्षेत्र भरने होंगे, कोई भी कॉलम आपको खाली नहीं छोड़ना है। एप्लीकेशन में कंप्लीट डिटेल्स आपको जो भी जो भी जानकारी मांगी गई है कंप्लीट आपको फिलअप करना होगा। एक लिफाफे में केवल एक ही आवेदन करना होगा। सभी प्रकार से पूर्ण आवेदन केवल स्पीड पोस्ट या पंजीकृत पोस्ट के माध्यम से ही आप भेज सकते हैं। अन्य किसी भी माध्यम से आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। आवेदन शुल्क यहाँ पर दे दिया गया है। उम्मीदवारों को चालान फार्म का उपयोग करके भारत में किसी भी कंप्यूटरीकृत डाकघर C P M G chhattisgarh e biller I D सत्तर एक सौ अड़तीस के नाम पर ई भुगतान के माध्यम से सौ रुपये का आवेदन शुल्क 20 january 2024 तक जमा करना होगा। एक बार भुगतान किया गया शुल्क वापस नहीं किया जाएगा। किसी अन्य माध्यम से भुगतान किया गया शुल्क भी यहाँ पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। कार्यालय मुख्य post master general chhattisgarh circle raipur four nine two double zero one में आप अपना आवेदन भेज सकते हैं। ये इसके आवेदन भेजने का एड्रेस दे दिया गया है। सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस रखा गया है। एप्लीकेशन फ़ीस और यहाँ पर एप्लीकेशन जो है 20 january 2024 तक आपको जमा करना होगा। पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन शुल्क भुगतान करने की कंप्लीट प्रक्रिया यहाँ पर दे दी गई है, जिसे आप पीडीएफ डाउनलोड करके रीड कर लीजिएगा। और ये जो है यहाँ पर Indian post की Official Website की लिंक है, cg पोस्ट की Official Website की लिंक है। दोनों ही लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है।
आवेदन कैसे करना है ये भी यहाँ पर बता दिया गया है। पात्र उम्मीदवार अपने आवेदन केवल अनुलग्नक एक में निर्धारित प्रारूप में ही जमा कर सकते हैं, यानी कि इसी पीडीएफ में आपको आवेदन का प्रारूप भी मिल जाएगा, उसी प्रारूप में आपको आवेदन करना है। उसमें उनकी वर्तमान पासपोर्ट आकार की फ़ोटो आपको लगानी होगी और एक लिफाफे में chhattisgarh डाक सर्कल में staff car driver सहायक साधारण ग्रेड के पद पर भर्ती के लिए आवेदन आपको लिफाफे के ऊपर में लिखना होगा। आवेदन सहायक निर्देशक स्टाफ कार्यालय मुख्य post master general Chhattisgarh circle Raipur four nine two double zero one इस एड्रेस पर आपको अपना आवेदन भेजना होगा। केवल स्पीड पोस्ट और पंजीकृत डाक के माध्यम से आप आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन पत्र यहाँ पर वेबसाइट के लिंक के तहत Chhattisgarh circle staff car driver साधारण ग्रेड भर्ती टू से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये दोनों ही लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। आवेदन के साथ में आपको सभी अनिवार्य दस्तावेज भी संलग्न करने होंगे। यहाँ पर देख लेते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप दे दिया गया है। इसी प्रारूप में आपको अपना आवेदन करना है, फोटो लगाना है, बड़े अक्षरों में उम्मीदवार का नाम, आधार नंबर और पिता, पत्नी, पति का नाम यहाँ पर लिख देना है, डाक, वर्तमान डाक पता और mobile number, date of birth, राष्ट्रीयता, ईमेल आईडी, क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ पर दसवीं मांगी गई है वो आपको डाल देना है, ड्राइविंग लाइसेंस नंबर यहाँ पर डाल देना है और भी यहाँ पर जानकारी मांगे गए हैं, सभी डिटेल्स आपको डाल देना है। शुल्क का विवरण यहाँ पर सौ रुपये जो शुल्क रखा गया है उसका विवरण मांगा गया है, वो भी आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर आवेदन पत्र के साथ निम्नलिखित दस्तावेज संलग्न करने होंगे, अन्यथा यहाँ पर आवेदन खारिज कर दिया जाएगा। देख लेते हैं कौन-कौन से यहाँ पर संलग्न करना है। हस्ताक्षरित एवं विधिवत भरा हुआ आवेदन पत्र आपको लगाना है। आवेदन पत्र में सप्रमाणित फोटो लगाना है। यदि आप लगा रहे हैं तो आपको यहाँ पर हाँ लिखना होगा, नहीं लगा रहे हैं तो नहीं लिखना होगा, लेकिन यहाँ पर लगाना अनिवार्य है। तो आप एप्लीकेशन के साथ में ये सभी लगा दीजिएगा और यहाँ पर हाँ लिख दीजिएगा। दसवीं के मार्कशीट आपको लगाना होगा। यहाँ पर S T, S C, O B C, E W D प्रमाण पत्र यहाँ पर लगाना होगा। ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए जारी किया गया और 24-25 तक वैध है, यह आपको लगाना होगा। L V M, H V M driving licence यहाँ पर लगाना होगा। कंपनी, फर्म, संगठन के लेटर हेड पर निर्धारित अनुभव प्रमाण पत्र लगाना होगा। भूतपूर्व सैनिक के मामले में सेवा और शिल्प प्रमाण पत्र लगाना होगा। एक पासपोर्ट आकार का फोटो जो आवेदन पत्र में चिपकाया गया है वो या वो भी आपको यहाँ पर लगाना होगा। स्वयं द्वारा सत्यापित होना चाहिए। और यहाँ पर मैंने उपयुक्त दस्तावेज स्वयं सत्यापित या राजपत्रित अधिकारी द्वारा सत्यापित संलग्न कर दिए हैं। ये यहाँ पर आप जो भी संलग्न करेंगे उसके लिए यहाँ पर बताया गया है और यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर करना होगा।
आगे देख लेते हैं, यहाँ पर घोषणा पत्र भी दे दिया गया है, जिसमें अपना नाम लिख देना है, स्थान लिख देना है, स्थान के बाद यहाँ पर डेट भी लिख देना है और यहाँ पर भी सिग्नेचर कर देना है। घोषणा यहाँ पर केवल E W S, S T, S C, O B C श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए अनिवार्य है। यहाँ पर अपना नाम, उम्मीदवार के हस्ताक्षर, स्थान और तारीख यहाँ पर लिख देना है। और यहाँ पर नीचे अनुभव प्रमाण पत्र का प्रारूप भी दे दिया गया है, इसे भी पूरा फिलअप कर लेना है। और आगे देख लेते हैं, यहाँ पर प्रतिलिपि संबंधित डाकघर द्वारा रखी गई जानकारी यहाँ पर जो भी मांगी गई है सभी आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। इस प्रकार से इसमें जो है पूरा प्रारूप इसी पीडीएफ में दे दिया गया है। सभी जानकारी आपको फिलअप करना है, कोई भी कॉलम यहाँ पर खाली नहीं छोड़ना है। सेल्फ अटेस्टेड करके आपको डॉक्यूमेंट इसके साथ में संलग्न करना है। लिफाफे के ऊपर आवेदित पद का नाम लिखना अनिवार्य है, सिग्नेचर करना अनिवार्य है, फोटो लगाना अनिवार्य है। तो इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसके ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक दे दी गई है। उस लिंक के माध्यम से आप डायरेक्टली इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएंगे, वहां से आप ये पीडीएफ डाउनलोड करके इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी पीडीएफ के लास्ट में एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप दे दिया गया है, जिसे प्रिंट निकाल कर आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई यहाँ पर पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से करना होगा। अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 20 january 2024 रखी गई है। chhattisgarh में अन्य विभागों की तरफ से भी भर्ती विज्ञापन जारी किए गए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Recent Uploaded Videos की एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से भी आप मेरे पिछले वीडियोस वॉच कर सकते हैं। अगर आप उन पदों के लिए भी एलिजिबल होंगे तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप मेरे Telegram चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है, आप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स। अगर वीडियो हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। आज का मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।